हलो फ्रेंड्स गुड मॉर्निंग आप सब को मेरी एक निव भ्लोग में स्वागत है तो फ्रेंड्स देखिए मैं मॉर्निंग से उठके मेरी सुष्टान को क्लेनिंग करने लगी हूँ आज संडे का दिन है और 15 में है तो सुभाय हजब्यान का ड्यूटी था पांच बजे मे अलुका भुजिया के साथ परठा बना के मैंने ब्रेकफास्ट में दे दिया है आज में ब्रेकफास्ट नेहूं करूंगी संक्रांधी का दिन है तो मैं लेट खाना खाओंगी एक बार दो पहर को सिधे खाना खाओंगी तो बच्चों को लिए देखूंगी कुछ हालका कर रही थी और बुब का स्कूल शू है ना अभी जरूरत नहीं होता है तो उसको मेरे आप करके उसके जागा पर रख रही थी और मेरे जो बाहर जाने बला शू होता है उसको भी राप करके मैं उसके जागा पर रख रही हूं जो डेली उज बले सू होते हैं उसको ऐसे ही बा बाहर ही रखा होता है, किसका सू स्टांड में होता है, तो किसका ऐसे खुला ही रहता है, तो एसी होता है, तो morning में इसको एक बार क्लीन कर लेने से अच्छा लगता है, फिर मैं नाहा के फिर आपके मिलती हूँ, हालो फ्रेंट्स गुड मारिंग तो आज संक्रांधी का दीन है और मारिंग में हजबन गए थे डियूटी तो मैंने उनके लिए ब्रेकफास्ट बना के दे दिया था और घार में मैंने तो आज ब्रेकफास्ट किया नहीं बचों ने सूप करके पी लिये थे अब मैं जा रहे ह मैं हूँ लाँच बनाने के लिए बड़ा लड़का को मियुजि क्लास में लेकर चोड़के आया हूँ और छोटा बला लड़का भी रूम में है तो अभी मैं जा रहे हूँ भूद बनाने के लिए आज मैं आप लोग के साथ मेरेλαश रूटिन सेयर करने वाली हूँ तो ला उडिचा में तो हम ना ज्यादा होती है और सुछाशा एक बदा गयाना evolved तो इदर में बना रही दना धालात है और इसपर पाने डाल दिया है लोग में आदे है भी डाल दिया है हाल्दी डाल नें से ना बच्चों को थोड़ा अच्छा लगता है और डाल के लिए मैं इधर और हर डाल बेठा दी हूं हल्दी नमक डाल के तो डाल और चावल मेरी बेठ गए है तेखिए चावल पानी उबल गन जाने के बाद मैंने उसमें हुआई बीना प्याज और लेशन के सब्जी बनाएंगे तो चलिए देखेंगे आज सब्जी में क्या बना रहे हैं आज एक मिक्स भेज बनाने बाली हूं ये ड्रम स्टिक, आलू, बेंगन और कदू सब को मैंने काटके बना रही हूं सब्जी साथ में उड़त डाल की पापड मैं मैंने डाल दिया था हलदे और नमक डाल के इसको में अभी थोड़ सी खाय कर लूँगी साथ में डालूँगी मॉस्टाड पेस्ट मॉस्टाड के साथ लश लेशन इस बार में आड नहीं करूंगी क्योंकि आज बीना प्याज लेशन की खाना बन रही है शिर्फ मैंने बनाया था उसमे जीरा था सोर्शो था साथ में जो लाल मिर्चित है अब मैं लगा आँगी कोई धिनजट नहीं है पर सबजी और चाhausल डाल बहुत टेस्टी होने वाली है तो साथ में जीरा, सोर्षो और रूतेज पता का मैंने तड़का लगा दिया है और औरहर का डाल था तो आज का हमारा सिंपल सी खाना बनके रेडी हो गया है जीरा राइस, साथ में औरहर की डाल और ये मिक्स भेजबाली सबजी फ्रेंड्स गर में बहुत जादा है और मेरा अभी खाना बनाना खातम हो गया है अब लांच करेंगे तो सारे खाना को मैं बाहर लिया हूँ और बच्चों के लिए अभी में खाना लगा दूँगी तो देखें, प्लेट्स सब मैंने लगा दी हूँ, और सब के लिया आशन भी लगा दी हूँ तो हमारा खाना भी लग गया है, बचो को ना खाना बहुत पसंद आ रहा है खास करके चावल है ना, वो बहुत अच्छा लग रहा है ये चावल में मैंने जीरा और घी साथ में थोड़ी सी नौमा काड़ कर दिया था तो बच्चों को बहुत टेस्टी लग रहा है बिना प्याज ले सुनकी खाना है ज्यादा मसला नहीं है पर बच्चों को बहुत पसंद आया खाना ये तो फ्रेंड्स अभी हम चाथ के उपर आये हैं और अच्छा हावा चल रहा है क्रिश्ना बूबू दोनों मेरे साथ हैं अभी खेल रहे हैं हम पकड़म पकड़ाई ये हमको बहुत मज़ाता है भागोगे ऐसे भागोगे मामा पकड़ेगे आपको अभी रुको रुको अमरा कपड़ा सुख रहा है इसको लेकर जाएंगे नीचे भागोगोगा अब भागोगोगोगा थंद रुद आतो एक जगा पर खड़ेशके जाके जाके और इसे पकड़ लेना इस हो गया है तुम्हे भागोगी पहले पहले है अकडबाकडब में कितना अच्छा लग रहा है वाव बादल सब कीसे जा रहे हैывает कि अंटे ना उसे देखने के लिए बहुत अच्छा लगता है से वाव बहुत अच्छा सेनीज चैने है वादल ऐसे अपने आप यहसे जा रहे है हावा में धीरे धीरे हमारा चारो तरफ नारियल का पेड़ है सुन्दर लगता है देखने के लिए पकड़ के दिखाऊं कितने बार, कितने बार, कितने बार भाई को क्यों पकड़ो आपको तो पकड़ लिया तो अभी चलो नीचे चलते हैं कपड़े उठा के पिर रात का काम शुरू हो जाएगा दिनों हमने कपड़े उठा लिया है आप घर जा रहे हैं क्रिश्ना आजा साम के टाइम थोड़े छट के उपर बचो के साथ खेलने से मुझे भी अच्छा लगता है और बचो को भी अच्छा लगता है तो उपर से आने के बाद मैं इधर साम की अगरबती कर रही हूं और अगरबती करने के बाद मैं लग जाओंगी मेरी डिनर की टाइम में डिनर बनाने के लिए तो आज का व्लोग को इधर एंड करती हूं व्लाग अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक, कमेट और शेयर कर दीजे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे थांक्स पर वाचिंग, बाई बाई